के बारे में जो main हम लोग basics के बारे में देखे थे उसको आध से revise करते हैं then हम लोग आज जो पढ़ेंगे फिर Loom के बारे में पढ़ेंगे तो starting with the sizing aspect to sizing एक coating होती है जैसे कि basics की बात करे रहे थे कि basic किस तरह से questions आते हैं उनको भी हम लोग discuss करेंगे तो sizing में क्या important होता है क्या चीजें होती है वो चीज हमें समझनी होगी इसको करते क्यों है तो improve the vivability, vivability improve करने के लिए hairiness को reduce करने के लिए और smoothness बढ़ाने के लिए इससे आपकी absorbency भी बढ़ जाती है yarn की absorbency बढ़ जाती है in the sense फिर जब आपको इसमें looming process में आसान हो जाएगा for things to happen अच्छा यह करते किस वजे से हैं यह करते किस में slasher sizing machine is a most common machine that is being used अच्छा sizing क्या है basically it is the process by which a protective coating on the warp yarns to minimize yarn breakage during weaving अच्छा आपको यह चीज समझनी पड़ेगी कहोगे क्या कि sizing क्या weft yarn की करते हैं नहीं करते हैं तो sizing आपके लिए यह important हो जाता है कि sizing जो आप करोगे सिर्फ warp yarns की कर रहे होगे अच्छा दूसरा चीज क्या चीज होती है इसको heart of the weaving भी बोल रहे होते हैं यह क्यों बोलते हैं यह चीज जैसे पूछ रहे थे कि objective questions में अपार्ट्रम जैसे लेक्चरार की बात कर रहे हैं तो उसमें इस तरह से पूछा जा सकता है heart of weaving किसको कहा जाता है कौन से process को कहा जाता है क्यों कहा जाता है smallest error in the sizing process may be very harmful this may increase the warp breakage rate on the looms and consequently reduce the weaving production in quality इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब क्या होता है कि अगर इसमें कोई issue होता है तो वह warp breakage जादा-जादा हो जाएगा और उसके बाद आपकी weaving की जो weaving में आप suppose करो 100 आपका 100 kg का production होना था that will be reduced to half or something like that तो यह चीज़ें हो रही होती है objective data we have discussed smoothness hairiness strength भी बढ़ाता है इसमें आप देखोगे यह थिकने से ऐसी है तो यह थिक जादा हो जाएगा इसमें basically जो sizing agent use करते हैं वह स्टार्च को यूज कर रहे होते हैं weaving sizing drying leasing और weaver's beam आप बनाते हो तो यह process होता है जब warp beam आपकी बन जाती है then आप sizing करते हो sizing क्योंकि यह paste होता है आपका size paste होता है तो यह क्या हो जाता है वेट हो जाता है आप वेट को इसको ड्राइ कराना पड़ता है ड्राइ कराने के बाद आप लीज रॉड लीज रॉड क्या करता है आपका शेप प्रॉपर शेपिंग देता है इसको और आप वीवर's beam से इसको पास कर देते हो इसमें जो sizing का एक question जो हम लोग ने कल डिसकस क करते हैं क्योंकि आप पेस्ट बनाते हो जैसे कि हम लोग प्रिंटिंग पेस्ट बना रहे होते हैं उसी हिसाब से उसी हिसाब से आप size paste भी बनाते हो size paste क्योंकि अगर आप only starch लोगे only starch या sizing agent लिया तो वह पेस्ट नहीं बनेगा that will be more more kind of a more viscous और अगर आपको coating करानी है तो you need some kind of lubricant as well तो यह चीजें भी जरूरी होती है अचा जैसे हम लोग ने discuss किया था size take-up percentage का कितना वह लेगा add-on करेगा अगर मालो 100 gram उसका पहले weight था और अब 120 gram हो गया है तो हमको निकालना है size add-on percentage तो आप कितना निलोगे कि weight of the size yarn minus weight of the unsized yarn upon weight of the unsized yarn into 100 तो यह हो गया यह कित 20 upon 100 into 100 यह 20% हो गया 20% हो गया ठीक है ना यह चीज़ हम कहते है size take-up percentage को तो यह थोड़ा सा चीज़ें जरूरी है हमारे लिए समझना और यह कौन-कौन से different different types of the sizing machine होते है hot melt sizing, solvent sizing, foam sizing, high pressure sizing, electrostatic sizing और emulsion इनमें broader topic में अगर आप बात करोगे तो इनमें difference क्या है इनमें difference है process का कि किस तरीके से sizing हो रहे है यह solvent का आप use कर रहे हो कि by the use of the foam आप उसको process in the term application process की बात करते है application in the sense कि आप किस तरह से उसको apply कर रहे हो वही चीज़ी इसमें change हो रही होती है जैसे क्या है इसमें बात करेंगे यह अपने recipe preparation की it is not of our use इसमें आप recipe बनाओगे फिर उसको heat करके आप उसकी recipe बना रहे होगे तो इसमें होगा क्या इसका effect क्या यहाँ पर हमें paper में यह question आता है what are the effect of sizing on yarn यह चीज़ थोड़ा जरूरी हो जाती है the amount of size depends on the yarn structure कौन से structure है कितनी recipe ले रहे हो क्या roller का pressure है क्या machine की speed है यह question आया था एक बार gate में कि कौन-कौन से sizing में कौन-कौन से चीज़ों पर फर्क पढ़ रहा होता है मतलब effects किसमें होता है तो आप recipe change कर दोगे तो size में change हो जाएगा yarn के structure पे change हो जाता है suppose करते हैं yarn के structure का मतलब कैसा है जैसे आप ring yarn लो versus rotary yarn लो तो क्या होता है ring yarn जो है वो आपका जादा smooth sense में भात कर रहे होते हैं जो जितना जादा smoothness होगा उतना जादा आपका sizing का add-on जादा easy हो जादेगा as compared to this यान जो है after sizing it will become stiff but more or less यह depend करेगा यान के structure पे जैसे आपने बात किया कितने कितने आपके जैसे ring yarn हो गया rotor yarn हो गया आप जो twist देते हो यान में यान के structure में जैसे आपने बड़ा पढ़ा होगा Z twist देते हैं और S twist देते हैं तो उसके हिसाब से भी यान के structure प मतलब आप pressure को कम कर दोगे अगर यह आपने reduce कर दिया यह आपने reduce कर दिया तो क्या है आपका sizing कम होगा मतलब in the sense आपका बहुत जादा चीज वह squeeze हो जाएगा और उस चीज पर भी depend करेगा कितना add-on आएगा अच्छा दूसरा चीज क्या है जैसे size अगर आपने excessive sizing कर दी तो आपका yarn जो है वह बहुत heavy हो जाएगा yarn बहुत heavy हो जाएगा आप yarn आपको बहुत जादा heavy हो जाएगा और उससे आपकी weaving में difficulty आ जाएगी weaving में difficulty आ जाएगी in the sense आपका weave अच्छे से नहीं हो पाएगा तो these are the things कि क्या होगा अच्छा अगर आपने add-on कम किया तो क्या होगा आपका yarn already hairy हो जाएगा और उसमें strength भी नहीं आ पाएगी और दूसरा आपके breakage की chance भी जादा हो जाएगे अगर आपका add-on नहीं सही हुआ तो yarn में strength नहीं आएगी strength नहीं आएगी तो weft के break होने के chances जादा हो जाएगे तो this is the thing जैसे यह है कि यह size बता रहा है optimum level कितना है और these are the things that you don't need to remember these are starch अब आपको यह पढ़ना है कि starch binder softener और यह different different agents लेते है इस्टार जो है सबसे main agent हो जाता है कि starch present किसमें होता है potato में present हो रहा होता है आपने देखा होगा during holy और festival जब हम लोग वो आपके chips होते है तो उसमें जो आपका brown side में जो आपका white color का material हो जाता है that is basically starch starch is a cellulosic content जो present होता है potato में अच्छा आप PVA को भी use कर लेते हूँ CMS carboxymethylated starch these are things used अच्छा binder को क्यों use करते है binder का काम क्या होता है binder help करता है कि size add-on हो जाए मतलब यह penetrate कर जाता है yarn के अंदर और यही yarn की strength बढ़ाने में use कर जाता है और binder को अकेले नहीं use किया जाता है जैसे question आता है chemical processing में कि pigment printing process होता है printing जो है printing भी एक तरीके का paste है वह आप सब चीज में printing में paste सबसे ज़्यादा जरूरी है लेकिन pigment printing type होती है जिसमें pigment को use कर रहे हो तो एक question आयता gate में कि कि किस तरीके से pigment printing नहीं हो पाएगी किसके बिना pigment printing नहीं हो पाएगी तो उसमें कई सारे option दिये थे कि एक था कि कोई agent आपका दे दिया softener के बिना और binder के बिना anti-static जैसे दिया है सब के बिना हो जाएगी but binder सबसे important होता है तो binder से हम कर रहे होते है आपको कर लिजे आपको तो pigment printing में binder का सबसे जादा यूज हो रहा होता है binder किस तरीके क्यों थे pan की आप बात करोगे polyacrylonitrile और इस तरीके से आप calculation कर रहे होगे softener antiseptic agents waiting weighing agents इन चीज़ों को भी हम लोग यूज कर रहे होते हैं जैसे आप कितना 500 लीटर पानी लिया रेसिपी लिया आपने तो इसमें starch binder softener इस तरीके से हम यूज कर रहे होंगे तो थोड़ा सा इस तरीके से हम लोग करते हैं अच्छा दूसरा आप आप देखोगे कि machine का description machine थोड़ा जरूरी है समझना एक slasher sizing machine के बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि slasher sizing machine एक continuous sizing machine होती है these are different different units जो present होता है इसका काम क्या होता है basically एक एक function का हम लोग काम देखेंगे और उसके बाद हम लोग इसको आगे process करेंगे जैसे आप यह देख रहे हों किस तरीके से material का flow हो रहा होता है आप सी यहां सी यान आता है आपका यहां सी यान आता है यह guide rollers लगे हुए है आपको जो आप roll करोगे उसमें वो difficulty आ जाएगी फिर यह क्या लगा हुआ है आपका यह चीज है यह immersion roller लगा है मतलब यह आपको इसमें help करता है डालने में और यह जो है यही sizing box है sizing box में ही आप size को add on कर देते हो और पूरे process को recipe के हिसाब से add कर देते हो वो पूरा process है वहां से जात यहां से आपने pass किया और इसमें जितना भी pressure आप दोगे उससे जितना भी आपने किसी भी चीज को आप बुट कर दोगे तो बहुत सदा add on हो जाएगा यह squeezing rollers क्या करते हैं यह आपके add on को maintain कर रहे होते हैं और then you proceed ahead for this aspect अचा फिर measuring rollers लगे होते हैं फिर उसके बाद इस तरीके से यह tension rollers है और यह चीजें इस तरीके से हम लोग इसको define कर रहे होते हैं this is the typical yarn path यह आपको sizing box समझना थोड़ा जरूरी है sizing box simple machine है just for your reference as so I have shown कि किस तरीके से होता है जिससे sizing machine आप यहाँ देख सकते हो किस तरीके से यह दिया हुआ है sizing machines और these are the typical sizing machines और यह machine का description is not of our use we will keep till here only और कि कि दूल हुआ जया है झालगा है जजब यह जदेखर बादर में सकता है आपको फिर यह जबijo का दो हैं